Welcome to StudyGram portal. आज 24 December है और 24 December के कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को हम वन लाइनर के फॉर्म में देखते हैं। पहला वन लाइनर है कि भारतीय उद्योग परिसंघ सीआईआई के द्वारा जिस आईआईटी संस्थान को इनोवेटिव संस्थानों में प्रथम स्थान दिया गया है वो है आईआईटी रुड़की। वह राज्य सरकार जिसने ट्रांसजेंडरों को पुलिस में एक प्रतिशत आरक्षण देने की घोषणा की है वह राज्य है कर्नाटक। कर्नाटक ने पुलिस में सभी रैंकों पर ट्रांसजेंडरों को एक प्रतिशत आरक्षण देने की घोषणा की है। भारत ने सतह से सतह पर मार करने वाली कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल प्रलय का सफल परीक्षण किया है। वह देश जिसने 19 December 2021 को घोषणा की कि वह सिनेमा घरों में रिलीज होने वाली फिल्मों पर अब सेंसर नहीं लगाएगा, तो यूएई यानी यूनाइटेड अरब अमीरात ने यह घोषणा की कि वह अब सिनेमा घरों में रिलीज होने वाली फिल्मों पर अब सेंसर नहीं लगाएगा, जबकि एज के आधार पे वो उसको कैटेगराइज कर देगा। भारत में हर साल जिस तारीख को राष्ट्रीय किसान दिवस मनाया जाता है वह है 23 December, यानी 23 December को प्रत्येक वर्ष भारत में राष्ट्रीय किसान दिवस मनाया जाता है। न्यायमूर्ति संजय कुमार मिश्रा को उत्तराखंड उच्च न्यायालय का कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। और हुरुन रिसर्च इंस्टीट्यूट की एक रिपोर्ट के अनुसार अमेरिका एवं चीन के बाद यूनिकॉर्न कंपनियों के मामले में भारत तीसरे स्थान पर पहुंच गया है। भारत ने ब्रिटेन को पीछे छोड़ा और अब तीसरे स्थान पर पहुंच गया है। पंजाब राज्य में मुख्यमंत्री ने भगवान कृष्ण बलराम जगन्नाथ की रथ यात्रा का एक वार्षिक राज्य उत्सव घोषित किया है। और 24 December के क्विज हैं। पहला क्वेश्चन, भारत में प्रत्येक वर्ष किस तारीख को राष्ट्रीय किसान दिवस मनाया जाता है? तो भारत में प्रत्येक वर्ष 23 December को राष्ट्रीय किसान दिवस मनाया जाता है और यह दिवस किसान नेता एवं देश के पांचवें प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह की जयंती के मौके पर मनाया जाता है। चौधरी चरण सिंह का जन्म उत्तर प्रदेश के हापुड़ जिले में 23 December 1902 को हुआ था। न्यायमूर्ति संजय कुमार मिश्रा को किस उच्च न्यायालय का कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है? तो न्यायमूर्ति संजय कुमार मिश्रा को उत्तराखंड उच्च न्यायालय का कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। हुरुन रिसर्च इंस्टीट्यूट की एक रिपोर्ट के अनुसार अमेरिका एवं चीन के बाद यूनिकॉर्न कंपनियों के मामले में कौन सा देश तीसरे स्थान पर पहुंच गया है? तो यह देश भारत है। भारत ने ब्रिटेन को पीछे छोड़ते हुए यूनिकॉर्न कंपनियों के मामले में तीसरे स्थान पर पहुंच गया है। पहले स्थान पर यूएसए है, दूसरे स्थान पर चीन है और तीसरे स्थान पर भारत है।
भारत में अब कुल यूनिकॉर्न कंपनियों की संख्या चौवन हो चुकी है। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने भगवान कृष्ण बलराम जगन्नाथ रथ यात्रा को एक वार्षिक राज्य उत्सव घोषित किया है? तो पंजाब के मुख्यमंत्री ने भगवान कृष्ण बलराम जगन्नाथ रथ यात्रा को एक वार्षिक राज्य उत्सव घोषित कर दिया है और इसकी घोषणा 25वें श्री भगवान कृष्ण बलराम जगन्नाथ रथ यात्रा को हंडी हरी झंडी दिखाने के दौरान की गई। पंजाब सरकार पटियाला में 20 एकड़ की भूमि पर भगवत गीता और रामायण अनुसंधान केंद्र भी विकसित कर रही है। भारतीय उद्योग परिसंघ सीआईआई के द्वारा निम्न में से किस आईआईटी संस्थान को इनोवेटिव संस्थानों में प्रथम स्थान दिया है? तो आईआईटी रुड़की को प्रतिष्ठित भारतीय उद्योग परिसंघ द्वारा औद्योगिक नवाचार पुरस्कार यानी इंडस्ट्रियल इनोवेशन अवार्ड के लिए चुना गया है और इस साल मोस्ट इनोवेटिव रिसर्च इंस्टीट्यूशन के कैटेगरी में आईआईटी रुड़की ने पहला स्थान हासिल किया है। किस राज्य ने राज्य के ट्रांसजेंडरों को पुलिस में एक प्रतिशत आरक्षण देने की घोषणा की है? तो कर्नाटक ने ट्रांसजेंडरों को पुलिस में एक प्रतिशत आरक्षण देने, देने की घोषणा की है और सभी रैंकों पर उन्हें आरक्षण दिया जाएगा और इससे ट्रांसजेंडरों के प्रति परसेप्शन यानी धारणा बदलने में मदद मिलेगी और उन्हें मुख्य धारा में लाया जाएगा। निम्न में से किस देश ने सतह से सतह पर मार करने वाली कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल प्रलय का सफल परीक्षण किया है? तो भारत ने कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल प्रलय का सफल परीक्षण किया है। यह उड़ीसा के तट पर किया गया है। इसकी जानकारी डीआरडीओ ने दी और यह डीआरडीओ के द्वारा विकसित ठोस ईंधन युद्धक मिसाइल भारतीय बैलिस्टिक मिसाइल कार्यक्रम के पृथ्वी रक्षा वाहन पर आधारित है और प्रलय साढ़े तीन सौ से पाँच सौ किलोमीटर से कम दूरी की सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल है और यह 500 से 1000 किलोग्राम तक का भार वहन कर सकती है। किस देश ने 19 दिसंबर 2021 से घोषणा की वह सिनेमा घरों में रिलीज होने वाली फिल्मों पर सेंसर नहीं लगाएगा? तो यूएई यानी संयुक्त अरब अमीरात ने घोषणा किया है कि सिनेमा घरों में रिलीज होने वाली फिल्मों पर अब वो सेंसर नहीं लगाएगा और इससे विदेशियों को आकर्षित किया जाएगा और उदारवादी देश के तौर पर अपनी छवि बनाने के लिए प्रयास कर रहा है। और अमीरात मीडिया नियामक प्राधिकरण ने पारंपरिक इस्लामिक मूल्यों का कथित उल्लंघन करने वाले संवेदनशील दृश्यों को हटाने के बजाय दर्शकों के लिए 21 वर्ष से अधिक आयु की नई श्रेणी लेकर आएगा। इस तरह से यह अब सेंसर नहीं लगाएगा। तो ये थे आज के क्विज और वन लाइनर। धन्यवाद।